बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलामु अलैकुम। Welcome to SkylaneClassroom. Skylane Classroom में आज का जो टॉपिक है आपके लिए वो है what if. अब देखिए what if जो है, वैसे अगर ज़ाहरी तौर पर इसके हम मीनिंग देखें तो व्हाट का मतलब होता है क्या और इफ़ का मतलब होता है अगर। अगर हम इसकी लफ्ज़ी माना के मुताबिक ही सेंटेंस में इसको यूज़ करेंगे तो भी तकरीबन तकरीबन इसकी मीनिंग सेम निकलेगी। पर अगर हम इसको जो हम उर्दू के अंदर फ्रेजेस यूज़ करते हैं इसकी मीनिंग के लिए, वो अगर इस्तेमाल करें तो और भी ज़्यादा आसानी हो जाएगी इसको समझने में। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कहते हैं, ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस हैं जिनमें हम कहते हैं कि अगर वो ना माना तो। अब यहाँ पर जो हम कह रहे हैं ना अगर, और आखिर में बोल रहे हैं तो, अब इस सेंटेंस में हमें what if की ज़रूरत पड़ेगी, अगर वो ना माना तो। या हम इस तरीके का कोई सेंटेंस बोलें कि अगर वो आ गए फिर, अब यहाँ पर अगर एंड then फिर, तो या फिर, ये दोनों एक ही मीनिंग देते हैं। और ऐसी सिचुएशन में जहाँ पर हम आ, क्या करते हैं, Suppose करते हैं, जहाँ पर हम फ़र्ज़ करते हैं, हम कहते हैं ना फ़र्ज़ करो अगर, ऐसे भी बोलते हैं काफ़ी लोग, ऐसे भी बोलते हैं फ़र्ज़ करो अगर, ठीक है। तो वहाँ पर हम what if को इस्तेमाल करेंगे जहाँ पर हम ये बोलना चाहें कि अगर ऐसा ना हुआ तो, या अगर वो आ गए फिर, तो उस सिचुएशन में हम what if को इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आप इसका फार्मूला देखें, मैंने लिखा है, पहले पहले आएगा सेंटेंस के अंदर what if, यानी सेंटेंस जब आप बनाएंगे इंग्लिश के अंदर तो what if पहले आएगा, उसके बाद आप सब्जेक्ट लगाएंगे, अब सब्जेक्ट सिंगुलर या प्लूरल के मुताबिक, फिर वर्ब भी होगा, वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म आएगी यहाँ पर क्योंकि ये सेंटेंस प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर होगा, एंड then plus object होगा। अब ये चीज़ें आपको चाहिए होती हैं, ये एक किस्म का रॉ मटेरियल है आपके लिए आ, इसको सेंटेंस को बनाने के लिए, ठीक है जी। तो सेंटेंस जब आप बनाएंगे तो इस तरीके की सेटिंग होगी कि what if आएगा, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी एंड then object आएगा, तो आपका सेंटेंस जो है वो ऑटोमेटिकली बन जाएगा। अब फॉर एग्जांपल मेरा एक सेंटेंस है, जैसे मैं कहता हूँ कि अगर वो ना माने तो, तो अब मैं क्या करूँगा, मैं इस फार्मूले के मुताबिक उसको बनाऊँगा, ठीक है। अब जहाँ पर देखें मैंने एक एग्जांपल बनाया है, what if he refuses, अगर वो इनकार करे तो, हम बोलते हैं ना अगर वो इनकार कर दे तो, या अगर वो ना माने फिर, तो हम दोनों सेंटेंसेस के अंदर आ, इसी स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए बनाएंगे what if he refuses, अगर वो इनकार कर दे तो, या अगर वो ना माने फिर। अब देखें यहाँ पर वही स्ट्रक्चर जो ऊपर मैंने लिखी है बिल्कुल उसी को फॉलो करते हुए मैंने ये एग्जाम्पल भी बनाया। अब दूसरा सेंटेंस आप देख लें, what if she rejects your proposal, what if she rejects your proposal. अब यहाँ पर what if पहले आ गया, उसके बाद आपने सब्जेक्ट लगाया शी, क्योंकि she singular है इस वजह से हमने एस का इजाफा रिजेक्ट्स कर दिया क्योंकि प्रेजेंट सिंपल है। अगर अगर उसने तुम्हारी प्रपोज़ल ना मानी तो, या अगर उसने तुम्हारी प्रपोज़ल ठुकरा दी तो, रिजेक्ट कर दी तो। अब इस तरीके के सेंटेंस में हम what if को इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद हमारे पास एक सेंटेंस है, देखें, what if it rains there, what if it rains there, अगर वहाँ बारिश हो गई तो, या हम ऐसा भी बोल सकते हैं अगर वहाँ बारिश हो गई फिर। तो यहाँ पर भी हमने what if को पहले लगाया और इट क्योंकि सिंगुलर है तो यहाँ पर हमने एस लगा दिया एंड there. अच्छा, यहाँ पर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैंने यहाँ पर तीनों सिंगुलर सब्जेक्ट्स लगाए हैं तो आप सिंगुलर सब्जेक्ट ही लगाएं, आप प्लूरल सब्जेक्ट भी लगा सकते हैं, वहाँ पर एस और ई एस का इजाफा ऑटोमेटिकली नहीं होगा। जैसे यहाँ पर आप अगर आप बोलें what if ही की जगह पर what if they refuse, तो फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, ठीक है, और एस और इसका इजाफा बिल्कुल नहीं होगा वहाँ पर क्योंकि वो सब्जेक्ट प्लूरल है। उसके बाद ये हम आते हैं नेगेटिव पर। हालांकि वो जो सेंटेंस हम बना रहे हैं वो इंट्रोगेटिव सेंस दे रहा होता है, ठीक है, सवालिया सेंस होता है, हम Suppose कर रहे होते हैं सवालिया सेंटेंस के अंदर। यहाँ पर भी हम Suppose करेंगे मगर यहाँ पर इंट्रोगेटिव और नेगेटिव दोनों साथ होंगे। मैंने सिर्फ इसको नेगेटिव इसलिए लिखा है क्योंकि वो ऑलरेडी जो हम सेंटेंस बना चुके हैं वो तो है ही इंट्रोगेटिव सेंस में, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका है वो नेगेटिव बनेगा, यानी इंट्रोगेटिव और नेगेटिव दोनों हम साथ बनाएंगे, ठीक है। अब देखें यहाँ पर पहले आएगा what if, जो ऑलरेडी हम सीख चुके हैं कि what if पहले आएगा then subject आएगा। अच्छा, सब्जेक्ट के बाद आप नेगेटिव करने के लिए या तो do not को इस्तेमाल करेंगे या फिर डज not को इस्तेमाल करेंगे, सही है जी। क्योंकि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आप डज not को इस्तेमाल करेंगे ही she it की जगह पर, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो आप do not को इस्तेमाल करेंगे। एंड then verb की फर्स्ट फॉर्म एज यूजुअल आएगी एंड then object आ जाएगा। तो ये <clears throat> एक किस्म का नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव दोनों साथ होंगे, पर क्योंकि यहाँ पर डू या डज जो है सब्जेक्ट से पहले इस्तेमाल नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर वहाँ ये काम जो है इंट्रोगेशन का या इंट्रोगेटिव का वो what if खुद कर रहा है। अब देखें यहाँ पर सेंटेंस है what if he does not agree.
अगर वो एग्री नहीं करता तो, ठीक है, अगर वो एग्री नहीं करता तो, या वो अगर नहीं मानता फिर, अगर वो हमारी बात नहीं मानता तो, या अगर वो हमारी बात नहीं मानता फिर। तो यहाँ पर नेगेटिव करने के लिए मैंने क्या किया, what if के बाद सब्जेक्ट, उसके बाद डज not लगा दिया क्योंकि सब्जेक्ट हमारा क्या था, सिंगुलर था, और फिर आ गया एग्री वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। उसके बाद दूसरा सेंटेंस आप देखें, what if they don't remember, what if they don't remember, अगर उनको याद ना आया तो, या अगर उनको याद ना आए तो, ठीक है। अब इसमें भी आप देखें what if पहले आएगा, उसके बाद दे आ गया, दे प्लूरल सब्जेक्ट है तो यहाँ पर हमने दे के साथ do not को इस्तेमाल किया, ठीक है। अगर प्लूरल सब्जेक्ट होता है तो हम डोंट को या do not को इस्तेमाल करते हैं क्योंकि एक ही बात है, एंड then verb की फर्स्ट फॉर्म आ गया। So what if they don't remember, अगर उनको याद ना आए फिर, या अगर उनको याद ना आए तो, आया तो, दोनों एक ही सेंटेंस हैं। उसके बाद ये आप देखें, what if she does not offer tea, what, what if she does not offer tea, अगर वो हमें चाय ना दे तो, अगर वो चाय ना ऑफ़र करे तो। अब यहाँ पर भी क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर है, शी है, तो इस वजह से हमने डज not को इस्तेमाल किया। सिंगुलर सब्जेक्ट को, अ, के साथ हमने सिंगुलर वर्ब को इस्तेमाल किया जो कि डज not है, एंड then offer verb की first form and then tea आ गया आपका object. So what if she does not offer tea, अगर वो चाय नहीं देती तो। अब ये जो जितने भी आपने सेंटेंसेस पढ़े हैं, अ, इनको what if वाले सेंटेंस या Suppose वाले सेंटेंस भी कहा जाता है, ठीक है, जिसमें आप फ़र्ज़ करते हैं, ठीक है, Suppose करते हैं। और Suppose करने का एक ये तरीका था जिसमें आप what if को इस्तेमाल करते हैं अपनी लैंग्वेज के अंदर। हमने सीखा कि कैसे आप अफर्मेटिव यानी पॉजिटिव जुमले बनाएंगे जो एक्चुअल में, जिनका कॉन्सेप्ट जो है, जिनका कॉन्टेक्स्ट जो है एक्चुअल में इंट्रोगेटिव है, और कैसे आप उनको नेगेटिव बनाएंगे। ठीक है जी, I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई इशू है, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछ।